बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब Paper Hacker में। मैं Suraj raj और आज के वीडियो देखने वाले जो भी छात्र bsc 3rd year में है, ये Physics का सेकंड Paper है और ये 4 जुलाई 2022 को ये Paper होने वाला है। और मैंने इसके फर्स्ट Paper जो हुआ था Physics का, जो 1 जुलाई को हुआ था, मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए थे, सारे के सारे Paper में आए हैं, कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं किया है। तो आप सभी छात्रों से कहना चाहूँगा कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। मैं आपसे जो प्रॉमिस करता हूँ उस प्रॉमिस को पूरा निभाता हूँ। तो आप भी एक मुझसे वादा करिए कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करेंगे और अपने जो भी क्लास में, जिस क्लास में आप बैठते हैं उस क्लास में बैठकर सभी जो छात्र होते हैं आसपास के, जब हम लोग जाते हैं तो फिर उसके बाद Paper नहीं मिलता तो हम लोग बातें करते हैं, क्या क्या तैयार करके आया, क्या इंपॉर्टेंट लग सकता है, क्या आ सकता है आज, तो ऐसे कुछ बातें करते हैं हम लोग। कुछ लोग शांत रहते हैं, तो उन सभी लोगों को बताना कि Paper Hacker यूट्यूब चैनल ने ये चीज़ बताई थी आज, और देखते हैं क्या ये सच में आता है या नहीं। ठीक है, तो, तो कुछ लोग पूछेंगे आपसे Paper Hacker क्या है ये, तो आप कहना Paper Hacker एक यूट्यूब चैनल है जिस पे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए जाते हैं जो पहले से पहले आने वाले होते हैं। साथ ही साथ हम आप लोग को पूरी तैयारी भी कराते हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो यार, दोस्तों को शेयर करो, कोई दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में बताओ। ठीक है ठीक है, अब देखो कौन कौन से क्वेश्चन आपको याद करके जाना है, मतलब कि 4 जुलाई वाले Paper में ध्यान से अपने बुक नोट्स गेस Paper पर टिक लगा लेना, बाकी कुछ जरूरत नहीं है। आप इसमें शॉर्ट और लॉन्ग, आपको ये तो पता है Paper में जो लॉन्ग क्वेश्चन बन रहे हैं वो 6 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, जिसमें से 3 क्वेश्चन करने होंगे। वहीं शॉर्ट जो क्वेश्चन बन रहे हैं उसमें से आपको प-, 8 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, 5 क्वेश्चन कर रहे होंगे। वहीं आपसे वेरी शॉर्ट क्वेश्चन जिसे हम बहुविकल्पी क्वेश्चन बोलते हैं वो कितने बन रहे हैं बेटा, वो बन रहे हैं 5, इसमें 5 में 5 करने, 19 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, इसमें से 13 क्वेश्चन आपके करने होंगे बस, आई कुछ खास नहीं है। जो आपके 5 क्वेश्चन MCQ जो क्वेश्चन बन रहे हैं उनके लिए आपको हमारी पीडीएफ को डाउनलोड करना होगा। पीडीएफ का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा हूं, या फिर आप हमारे paper hacker dot in website पर जाकर भी डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर हमें कहाँ प्ले स्टोर पर जाइए, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। एप्लीकेशन आप देखो प्ले स्टोर पर सर्च करना होगा paper hacker BSc 3rd year Physics second Paper MCQ, आपको मिल जाएगा। ठीक है, अब क्या करना होगा आपको देखो, ठीक है, एप्लीकेशन आपको सर्च करना होगा BSc 3rd year Physics second MCQ, ऐसे करके आप सर्च करोगे, Paper Hacker जरूर लिख देना, paper hacker BSc 3rd year MCQ Physics, तो आपका आ जाएगा। वरना Paper Hacker नहीं लिखोगे तो किसी और के आएंगे और आप और पढ़ के, मैं आपको नहीं कह सकता कि 5 में से 5 क्वेश्चन फंस सकते हो। ठीक है, जो आपको बताता हूँ वही करना है। तो आप सभी लोग पहले तो आप कॉलेज में जाएंगे, अपने क्लास में सबको Paper Hacker के बारे में बताएंगे, ये आप मुझसे वादा करिए अभी सभी लोग, ठीक है, जितने स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग वादा करेंगे, एक बार सभी लोगों को बताएंगे जो आपके क्लासमेट हैं कि भाई Paper Hacker से पढ़ के आओ, अच्छे नंबर। पूछते हैं आपसे कि भैया इस क्वेश्चन का आंसर क्या हुआ, ऐसा ऐसे बताइए, दिखाइए कॉपी, दिखाइए कॉपी, दिखाइए, ऐसे कहते हैं ना, थोड़ा सा कॉपी दिखा दे, इधर लचा दे, तो दोस्त वगैरह होते हैं ऐसे कुछ बातें करते हैं, तो उनसे कहो यार Paper Hacker से पढ़ लो, ठीक है ना, उन्हें थोड़ा एडवाइस कर दो यार, समझ रहे हैं, नकल पकड़ी गई, दिक्कत हो गई, तुम भी पिटोगे वो भी पिटेगा, काम खराब हो जाएगा।
समझ रहे हैं, बहुत ज़्यादा नकल के केस आ रहे हैं मेरे पास में कि सर क्या होगा अब, मेरा नकल पकड़ी गई है, बाथरूम करने गया, समझ रहे हो, पेशाब करने गया मैं इधर, और उसमें क्या हुआ कि मेरे कुर्सी के नीचे किसी ने चिट डाल दी। ये कोई बहाना होता है यार, नकल तुम लेके जा रहे हो कि टॉयलेट गया कि वहाँ गया कि उधर गया, पता नहीं क्या क्या। तो आप ऐसा मत करो कभी भी, ठीक है। कोई भी टीम आ सकती है और आपके क्लास में देखो कॉलेज जिम्मेदार नहीं होता है, जिम्मेदार आप हो गए, ठीक है। कॉलेज नकल आपको भरपूर कर रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ता उसको, रेस्टिकेट आप हो गए, सज़ा आपको मिलेगी, कॉलेज को नहीं मिलेगी। तो इसलिए कहता हूँ थोड़ी सी शक्ति अपने आप में रखो, थोड़ी पावर रखो, एनर्जी खर्च करो यार पढ़ने में और कॉपी लिखने में। अब यहाँ देखो पहला क्वेश्चन आपको याद करना है, फर्मी ऊर्जा क्या होती है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। और लॉन्ग और शॉर्ट में आपको डरने की जरूरत नहीं है, लॉन्ग दो शॉर्ट मिलकर लॉन्ग बनता है या तीन शॉर्ट मिलकर लॉन्ग बनता है, समझ रहे हैं ना। तो फर्मी ऊर्जा और जो बॉन्ड ऊर्जा, देखो ये जो क्वेश्चन आएगा ये वाला ठोस बॉन्डों के सिद्धांत, ऊर्जा बॉन्ड ऊर्जा बॉन्ड संरचना के बारे में, तो ये लॉन्ग क्वेश्चन में आएगा, लेकिन फर्मी ऊर्जा आएगी वो शॉर्ट में बनेगी, समझ रहे हैं, ये शॉर्ट में। यदि तीनों चालक अचालक अर्धचालक तीनों एक साथ आ गए, इनकी परिभाषा बताओ तो ये लॉन्ग में आएगा वरना शॉर्ट में आएगा। तो चालक अर्धचालक और चालक सभी लोग जानते हैं, चालक क्या होता है जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित हो जाती है, अचालक जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती, और अर्धचालक जिसमें विद्युत धारा कट कट के प्रवाहित होती है। जैसे कि आ, कह सकते हैं एग्जाम्पल के तौर पर कि जो कागज है उसको तेल में भिगा दो और आप बिजली के तार पर लगाओ तो अब एक करंट मारेगा हल्का फिर छोड़ देगा, मारेगा हल्का छोड़ देगा, मारेगा हल्का छोड़ देगा, तो अर्धचालक कहलाती है, ठीक है ना, समझ रहे हैं। तो ये चीज़ होती है। तो इस तरह आपको ये कोई पढ़ने की चीज़ थोड़ी है, तो हम बहुत पहले पढ़ चुके हैं। श्रृंखला अभिक्रिया मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको पढ़ के जाएंगे। जो बॉक्स में बंद कर दिया वो आपको पढ़ के जाना ही जाना है, रट के जाना है। एक ये क्वेश्चन है, ये सौ परसेंट लॉन्ग में बनता है, इसको शॉर्ट में लॉन्ग में पढ़ के जाना है कि देखो आपसे पूछेगा डायमंड की संरचना आपसे पूछेगा तो भी आपको यही क्वेश्चन का आंसर बताना है, ये क्रिस्टल के सात समूह का उद्देश्यों के बारे में तो भी आपको ये करना है। अल्फा छः ये आपका शॉर्ट में बनेगा, ये शॉर्ट में मिलने वाला है, ठीक है, ध्यान से देख लो। नाभिक की संरचना आप पढ़ के जाएंगे, ये शॉर्ट में मिलेगा देखने को, ठीक है। क्रिस्टल के प्रकार कितने होते हैं, जैसे कि आप क्रिस्टल कितने प्रकार के होते हैं, जब प्रकार पढ़ोगे तो आप देखोगे कि आयनिक क्रिस्टल, ठीक है, ये क्रिस्टल जितने भी होते हैं वो सारे क्रिस्टल आपको देखने को मिलेंगे। आयनिक क्रिस्टल मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है, उनके गुणों के बारे में ये सब इस क्वेश्चन के अंतर्गत ही आ जाता है। तो आप एक बार पढ़ोगे पूरा समझाओगे, और आप नहीं आ रहा थोड़ा थोड़ा याद भी है तो भी आप बना बना कर दोगे। आप मुझसे वादा करो किसी क्वेश्चन को छोड़ के नहीं आओगे और एक एक क्वेश्चन को करके आओगे, चाहे वो आपको याद हो या ना हो। सुन लो मेरी बात को, ठीक है। पास होना है अच्छे नंबर से तो ये करना पड़ेगा। नाभिक की संरचना, नाभिक के गुण, अब यहाँ पे याद कर लोगे, ठीक है, समझ रहे हैं, कोई दिक्कत किसी को नहीं। अब यहाँ देखो क्या है, इलेक्ट्रॉन विवाहित द्रव्यमान छोड़ दीजिए, ये मूलक गुण होते हैं और नाभिक के, वो पढ़ के जाना है, ठीक है। त्रिमिक जालक को पढ़ना, त्रिविम जालक क्या होता है, त्रिविम जालक को पढ़ के जाएंगे। नीचे जाओ, ब्लॉक पर में क्या होती है, ये शॉर्ट में देखने को मिलेगा, ठीक है। और ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, ये वाला, ठीक है, युगवा का मेसॉन सिद्धांत मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये मोस्ट मोस्ट पे लगा देना इसको, ठीक है, बहुत ज़्यादा बनता है। नाभिक का द्रव कह सकते हैं द्रव बूंद मॉडल, ये इसकी असफलता है, सौ परसेंट पेपर बनेगा। और ये क्वेश्चन पढ़ के जाना, प्राकृतिक रेडियोधर्मिता किसे कहते हैं, ये क्वेश्चन पढ़ के जाएंगे, ठीक है, ये शॉर्ट बनने वाले हैं। और ये भी क्वेश्चन ये लॉन्ग में बनता है, ये वाला लॉन्ग में कभी कभी लॉन्ग बन जाता है, कभी कभी शॉर्ट बन जाता है, इस क्वेश्चन को पढ़ के जाएंगे, ठीक है। गाइगर मूलर गणित के बारे में, ब्रैग समीकरण इज मोस्ट इंपोर्टेंट, आप इसको पढ़ के जाएंगे। ये मिलेगा शॉर्ट लॉन्ग में, ये क्वेश्चन लॉन्ग में मिलेगा और शॉर्ट में भी दे सकता है वो, ठीक है। नाभिक की संरचना ऊपर बता चुका हूँ, छोड़ दीजिए। वर्ल्डर वाल्स बल को पढ़ के चले जाना, एक बार पढ़ लोगे तो बना बना के लिख दोगे, बड़ा इतना क्वेश्चन नहीं है। परमाणु बम इज मोस्ट इंपोर्टेंट, आप इसको पढ़ के जाओगे, ये आपका बनेगा शॉर्ट में या फिर शॉर्ट में मिलेगा, लॉन्ग में नहीं बनेगा, ठीक है। और उसके बाद में आता है नीचे आप जाएंगे अल्फा छः, मैंने आपको शायद बताया अल्फा छः को पढ़ लेना है। और हॉल प्रभाव को हॉल प्रभाव हो सके हॉल प्रभाव भी शॉर्ट में देखने को मिलेगा, ठीक है। और उसके बाद में मैं एक बार और ट्राई कर लेता हूँ, कोई क्वेश्चन छूट ना जाए, वंचित ना हो जाए हम लोगों से, क्योंकि हमें बस थोड़ा दो दिन है, आराम से पढ़ लेंगे। आठ से दस क्वेश्चन कुछ ज़्यादा नहीं होते, इन क्वेश्चनों को बस एक बार पढ़ेंगे, याद करेंगे। नाभिकीय विखंडन को जानते हो आप, नाभिकीय विखंडन कैसे कहते हैं, आप इसको पढ़ लेना, ये शॉर्ट में देखने को मिलेगा, नाभिक विखंडन शॉर्ट में, ठीक है। विवर्तन, ये क्वेश्चन बनता है क्रिस्टल द्वारा एक्स किरण का विवर्तन लाओ विधि द्वारा। लाओ विधि बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, ये क्वेश्चन लॉन्ग में पूछा जाएगा, आप इसको रट लेना, इस क्वेश्चन को रट लेना, बस इतना ही पढ़ लेना, बाकी छोड़ो, सब कुछ छोड़ दो, काम हो जाएगा इससे ही, काम हो जाएगा इससे ही, आपको कोई दिक्कत नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये आपको यहाँ चालक, आधा चालक, अचालक पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैंने आपको वहीं बता दिया, ये तो बिल्कुल नाइन्थ से पढ़ते हो लाइन्स को, तो क्या चालक है, चालक किसे कहते हैं बताओ? चालक वो जिसमें विद्युत ज़्यादा प्रवाहित हो जाए, जैसे कि लोहा हो गया, एल्युमिनियम हो गया, पकड़ लो बिजली को और तुम पकड़ लो, खत्म हो जाओगे। तो क्या हुआ, इसमें धारा आ रही है, समझ रहे हैं ना। अब अचालक क्या होता है, लकड़ी, सूखी लकड़ी है, मारो बिजली के तार पर, पकड़ लेगी वो तुम्हें, नहीं पकड़ेगी, अचालक हो गया, समझ रहे हैं। और वहीं अर्धचालक, एक गीला कागज लो तेल में भीगा हुआ, भैया बिजली के तार पर पकड़ो, तुम्हें झटका मारेगा थोड़ा थोड़ा, ज़्यादा नहीं मारेगा, एकदम फैला दे, ऐसा कुछ नहीं करेगा, थोड़ा सा मारेगा, उसके बाद हट जाएगा। फिर इसी तरीके से ये अर्धचालक के अंतर्गत रखा जाता है। तो ये क्या है, आपको नाइन वन नाइन से कक्षा छः से पढ़ते चले आए वो चीज़, चालक, आधा चालक ये वगैरह, ठीक है। तो इसमें कुछ खास नहीं है, बस इतना ही पढ़ लेना, बाकी हो जाएगा काम। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और जो वादा किया है आपने हमसे और हमने आपसे, वो पूरा करेंगे। आप वीडियो को शेयर करेंगे, सभी दोस्तों को, क्लास बच्चों को बताएंगे। पहले ये काम करना है आपको कॉलेज जाते ही, ठीक है। और उसके बाद में पेपर होते ही मेरे व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है seven zero three seven three two seven eight three eight, उस पर फ़ोटो खींचकर मुझे सेंड करेंगे, ठीक है। बस इतना करना है। और सभी को लव you, channel को सब्सक्राइब कर लेना, बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं हम आपसे, ठीक है। और इसलिए हम अपना काम छोड़कर आपको सबसे पहले आपके बारे में सोचते हैं, तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना यार, और दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you, bye bye.